Rampur उपचुनाव में भाजपा के आकाश सक्सेना ने जीत हासिल कर ली। भाजपा के लिए जीत कई मायनों में उम्मीदों भरी है। एक तो पार्टी आजम खान का गढ़ तोड़कर पहली बार रामपुर विधानसभा सीट पर कब्जा करने में सफल रही। दूसरा, मुसलमानों के पसमांदा समाज में भी अपनी जगह बनाना शुरू कर चुकी है। जिस Abdul के भरोसे अखिलेश का यादव मुस्लिम समीकरण चल रहा था, अब उसकी लय बिगड़नी शुरू हो चुकी है। ये समीकरण पटरी से उतर चुका है। खतौली में जाटलैंड ने जयंत का दामन थाम लिया और मैनपुरी में भाभी जी बेहिसाब वोटों से जीत गई। इस जीत के बाद चाचा की घर वापसी हुई। चाचा अखिलेश को मुलायम बनाने में जुट गए और अखिलेश चाचा को उनकी प्रतिष्ठा के हिसाब से पद देने में लगे हुए हैं। लेकिन चाचा भतीजे की जुगलबंदी आने वाले खतरे से बेखबर है, जिसका असर शुरू हो चुका है और 2024 में परिणाम सामने आ जाएंगे। कौन सा है ये नया झटका जो अखिलेश को मिलने वाला है, उसी पर आज बात करेंगे। जय श्री राम, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर और आप देखना शुरू कर चुके हैं कैपिटल टीवी का special show third eye. Uttar Pradesh में रामपुर विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी ने कब्जा कर लिया। उपचुनाव में भाजपा के आकाश सक्सेना ने समाजवादी पार्टी के आसिम रजा को मात दी। भाजपा की ये जीत ऐतिहासिक मानी जा रही है क्योंकि पहली बार पार्टी यहां भगवा फहरा सकी है। भाजपा के लिए चुनाव परिणाम एक नई उम्मीद लेकर आया है। ये उम्मीद है पसमांदा समाज। बता दें कि रामपुर के उपचुनाव में Abdul खूब चर्चा में रहा। ये Abdul कौन है ये भी आपको बताते हैं। दरअसल Abdul का शाब्दिक अर्थ है गुलाम। इसे पसमांदा समाज से जोड़कर देखा जाता है। दरअसल उत्तर प्रदेश में मुस्लिम आबादी में पसमांदा मुसलमानों की संख्या सबसे ज्यादा मानी जाती है, लेकिन मुस्लिम राजनीति में इन्हें ज्यादा नुमाइंदगी नहीं मिल सकी। BJP काफी वक्त से इस समाज को जोड़ने की कोशिश कर रही थी। यही कारण था कि योगी सरकार जब इस साल दोबारा सत्ता में आई तो दानिश आजाद अंसारी को मंत्री बनाया गया। इससे पहले मोहसिन रजा योगी सरकार में मुस्लिम चेहरा हुआ करते थे। दोबारा सरकार बनाने के बाद रामपुर और आजमगढ़ में हुए लोकसभा उपचुनाव में भी जीत ने भाजपा नेताओं के हौसले बढ़ाए। यही कारण था कि जुलाई में भाजपा के तत्कालीन प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने हैदराबाद में पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में पीएम नरेंद्र मोदी के सामने मुस्लिम समाज में भाजपा की बढ़ती पहुंच का जिक्र किया। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि कैसे भाजपा ने आजमगढ़ और रामपुर जैसी लोकसभा सीटों पर जीत हासिल की, जहां मुस्लिम समाज निर्णायक की भूमिका में रहता है।
इसी पर पीएम नरेंद्र मोदी ने BJP को पसमांदा समाज के लिए काम करने का मंत्र भी दिया। उन्होंने पसमांदा मुस्लिम समाज में काम करने की जरूरत पर जोर दिया। पीएम मोदी के इस मंत्र का असर भी दिखने लगा। इस बार के रामपुर विधानसभा उपचुनाव में Abdul चर्चा में आ गया। इसकी व्याख्या आजम खान के ही करीबी रहे और हाल ही में भाजपा ज्वाइन करने वाले फसाहत अली सानू ने की। उन्होंने कहा कि Abdul सिर्फ एक नाम नहीं, एक प्रतीक है। हमेशा से Abdul का राजनीतिक उत्पीड़न किया गया, उसे भाजपा का डर दिखाया गया, लेकिन आज Abdul आजाद है, वो खुश है, विकास का हिस्सा बन रहा है। फसाहत अली ने सपा पर तंज कसते हुए कहा कि Abdul ने साबित कर दिया कि अब वो दरी नहीं बिछाएगा, बल्कि सम्मान के साथ कुर्सी पर बैठेगा। हालांकि आजम खान ने फसाहत अली को ही Abdul दर्शाते हुए अपने अंदाज में कहा था कि Abdul दरी नहीं बिछाएगा, अब वो पोछा लगाएगा। हमारे कार्यालय में अब दरी नहीं बिछती, जब बिछाई जाती थी तो सबसे पहले मैं बिछाता था। 45 साल दरी बिछाकर पोस्टर चिपकाकर ही तो यहां तक पहुंचा हूं। लेकिन जिस Abdul की बात हो रही है उसने पार्टी को बहुत नुकसान पहुंचाया है। बहरहाल भले ही भाजपा खतौली की अपनी विधानसभा सीट हार गई, मैनपुरी में भी रघुराज शाक्य कुछ खास कमाल नहीं कर सके, लेकिन रामपुर की जीत ने पार्टी को उम्मीद जरूर दी है। एक तो आजम खान का ये गढ़ पूरी तरह से टूट गया, दूसरा पसमांदा समाज में भाजपा ने पैठ बनानी शुरू कर दी। दरअसल रामपुर की विधानसभा सीट में 50% से ज्यादा मुस्लिम आबादी है। पहली बार भाजपा इस सीट पर जीती है और आकाश सक्सेना को मिले वोटों में मुस्लिमों की भी भागीदारी से इनकार नहीं किया जा सकता। भाजपा की पसमांदा मुस्लिम समाज को जोड़ने की रणनीति की बात करें तो दो प्रमुख नेताओं दानिश आजाद अंसारी और डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक को विशेष तौर पर लगाया गया है। दरअसल ब्रजेश पाठक के पास बसपा में भी काम करने का अनुभव है और उनकी प्रदेश में मुस्लिम सियासत की अच्छी समझ मानी जाती है। वहीं दानिश आजाद अंसारी वर्तमान में योगी सरकार का मुस्लिम चेहरा है। इसी क्रम में अक्टूबर में लखनऊ में पसमांदा मुस्लिम सम्मेलन आयोजित किया गया। इसके बाद रामपुर सहित प्रदेश के दूसरे जिलों में इसका आयोजन किया गया। वैसे BJP की पसमांदा समाज को जोड़ने की रणनीति सिर्फ उपचुनाव तक ही नहीं रुकी है। यूपी में जल्द ही नगर निकाय चुनाव होने वाले हैं। इन चुनावों को कहीं ना कहीं 2024 के लोकसभा चुनावों के सेमीफाइनल के तौर पर देखा जा रहा है। इस चुनाव में BJP अपने मिशन पसमांदा को आगे बढ़ाने की तैयारी में है। माना जा रहा है कि प्रदेश भर में ऐसी कई सीटें हैं जहां भाजपा पसमांदा समाज को प्रत्याशी के तौर पर उतार सकती है। पसमांदा मुस्लिम समाज में अंसारी, सलमानी, इदरीसी, फकीर, अलवी, कुरैशी, घोषी, राइन, रंगरेज, बुनकर, धुनिया, मंसूरी, धोबी, नाई, गुजर, लोहार, सैफी, कासगर, मल्लाह, गद्दी घोषी, नट, राजमिस्त्री आदि मुसलमान आते हैं। भाजपा तमाम सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाने के रास्ते इस समाज में अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रही है। सरकारी में दानिश आज़ाद के अलावा बीजेपी संगठन की बात की जाए तो अल्पसंख्यक मोर्चे में तीन चौथाई सदस्य पसमांदा समाज से ही हैं। भारत के मुसलमानों में करीब नब्बे फीसदी पसमांदा मुसलमान हैं, दस फीसदी अगड़ी जाति के मुसलमान आते हैं और ये दस फीसदी ही राजनीति में भी एक्टिव हैं। अगर कहें जो दस फीसदी के सामने नब्बे फीसदी झुके रहते हैं। पसमांदा की वोटों पर अगड़े माने जाने वाले मुसलमान राज करते हैं, लेकिन जब से बीजेपी ने पसमांदा में रुचि दिखाई है तब से ये लोग खुद की कीमत को समझने लगे हैं और रामपुर इसका जीता जागता उदाहरण है और ये अखिलेश के लिए आने वाले खतरों में सबसे बड़ा खतरा है। आजम भी खुद को पहचान गए होंगे, आजम को पता चल गया होगा कि अब लोग उनके गुलाम नहीं रहे। तो ऐसे में अब ये भी देखने वाली बात होगी कि आजम का सपा में क्या भविष्य है। आप इस खबर पर क्या राय रखते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। थर्ड आई में आज के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी एक नए मुद्दे के साथ। तब तक देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।